लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के दो हफ़्ते बाद EVM पर फिर से सवाल खड़े हो गए। अमेरिकी अरबपति एलन मस्क ने EVM को बंद करने की वकालत की तो उस पर भारत में सियासत तेज हो गई। ऐसे में आज जानते हैं कि भारत और अमेरिका में इस्तेमाल होने वाली EVM में कितना फ़र्क है और हमारी EVM को हैक क्यों नहीं किया जा सकता। दरअसल EVM यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, इसे लेकर एक बार फिर से बवाल शुरू हो गया है। बवाल शुरू हुआ अमेरिकी अरबपति एलन मस्क की एक पोस्ट से। मस्क ने एक्स पर पोस्ट करके EVM पर सवाल उठाए और कहा कि इसका इस्तेमाल बंद कर देना चाहिए। एलन मस्क ने रॉबर्ट एफ केनेडी जूनियर की पोस्ट को रीपोस्ट करते हुए लिखा, हमें EVM का इस्तेमाल बंद कर देना चाहिए। इंसान या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए इनके हैक होने का कम लेकिन बड़ा जोखिम है। दरअसल रॉबर्ट एफ केनेडी जूनियर अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में स्वतंत्र उम्मीदवार के तौर पर लड़ रहे हैं। रॉबर्ट ने एक्स पर दावा किया कि प्यूर्टो रिको में हुए प्राइमरी चुनाव की वोटिंग में सैकड़ों अनियमितताएँ पाई गई थी, जो EVM से जुड़ी थी। उन्होंने कहा कि पेपर ट्रेल के कारण गड़बड़ी का पता चल सका है और वोट टैली को सुधारा जा सका है। रॉबर्ट ने कहा कि हमें पेपर बैलेट की तरफ़ लौटना चाहिए और चुनावों में इलेक्ट्रॉनिक दखल से बचना चाहिए। वहीं एलन मस्क की पोस्ट पर भारत में बवाल शुरू हो गया है। आईटी मंत्री रहे राजीव चंद्रशेखर ने मस्क को जवाब देते हुए कहा कि भारत में इस्तेमाल होने वाली EVM को हैक नहीं किया जा सकता है। अब इस बहस में बाद में congress सांसद राहुल गांधी और सपा सांसद अखिलेश यादव की भी एंट्री हो गई है। राहुल गांधी ने एक्स पर लिखा है कि भारत में EVM ब्लैक बॉक्स है और किसी को इसकी जाँच करने की इजाज़त नहीं है। वहीं अखिलेश यादव ने लिखा है कि टेक्नोलॉजी समस्याओं को दूर करने के लिए होती है, अगर वही मुश्किलों की वजह बन जाए तो उसका इस्तेमाल तुरंत बंद कर देना चाहिए। अखिलेश ने आगामी चुनाव बैलेट पेपर से करवाने की मांग तक उठा डाली। EVM हैकिंग और छेड़छाड़ के आरोपों की जाँच के लिए चुनाव आयोग ने एक कमेटी बनाई थी। इस कमेटी ने 2019 में अपनी रिपोर्ट दी थी। EVM की हैकिंग या उससे छेड़छाड़ क्यों नहीं हो सकती, इसे लेकर कमेटी ने तर्क भी दिए थे। भारत में इस्तेमाल होने वाली EVM स्टैंड अलोन मशीन होती है, जबकि अमेरिका में इस्तेमाल होने वाली मशीन सर्वर से कनेक्ट होती है और इसे इंटरनेट के जरिए ऑपरेट किया जाता है। इसे आसानी से हैक भी किया जा सकता है। बता दें कि 2016 के राष्ट्रपति चुनाव में हैकिंग के आरोप लगने के बाद अमेरिकी संसद ने 38 करोड़ डॉलर खर्च कर सर्वर और सिस्टम को सिक्योर किया था। वहीं भारत में इस्तेमाल होने वाली EVM को दो सरकारी कंपनियाँ यानी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बीईएल और electronic corporation of India limited ECIL बनाती है, जबकि अमेरिका में वोटिंग मशीनें बनाने का ठेका प्राइवेट कंपनियों को मिलता है। अमेरिका में 10 कंपनियाँ ऐसी हैं जो मशीनें बनाती हैं। इतना ही नहीं, भारत में जो EVM इस्तेमाल होती है उसमें वीवीपैट यानी voter verifiable paper audit trail भी लगा होता है। वीवीपैट की स्क्रीन पर सात सेकेंड तक पर्ची दिखती है ताकि वोटर देख सके कि उसका वोट सही उम्मीदवार को गया है।
अगर EVM में गड़बड़ी का आरोप लगता है तो वीवीपैट की पर्चियों से क्रॉस चेकिंग की जा सकती है, जबकि अमेरिका में इस्तेमाल होने वाली ज्यादातर वोटिंग मशीनों में पेपर ट्रेल होती ही नहीं है। वैसे ही अमेरिका के कुछ ही राज्यों में इलेक्ट्रॉनिकली वोटिंग होती है और जहां होती है उनमें से ज्यादातर में पेपर ट्रेल नहीं होता है। लिहाजा अगर कहीं गड़बड़ी के आरोप लगते हैं या क्रॉस चेक करना होता है तो इसका कोई तरीका नहीं है। अगर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग हो रही है तो पेपर ट्रेल जरूरी है। 2020 के अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप ने जॉर्जिया में EVM से गड़बड़ी का आरोप लगाया था। गनीमत थी कि जॉर्जिया में इस्तेमाल की गई मशीनों के साथ पेपर ट्रेल भी थी। ट्रंप के आरोपों के बाद पेपर से क्रॉस चेक किया गया तो ट्रंप के आरोप झूठे निकले और जो बाइडेन की जीत हुई।